नमस्ते दोस्तों, आज हमारे यहाँ बन रही है तीन देसी एवरग्रीन शरबत, जो आपको बैसाख और जेठ की तपती और झुलसा देने वाली गर्मी में भी ठंडक का एहसास दिलाएगी। यह पीने में जितना स्वादिष्ट होता है, उतनी ही जल्दी बन भी जाती है। साथ ही गर्मी में चलने वाली लू और डिहाइड्रेशन जैसी बीमारियों के लिए प्राथमिक उपचार का काम करती है। तो आइए बनाते हैं ये तीनों देसी शरबत। हम जो पहला शरबत बनाएँगे वो है चने का सत्तू का शरबत। चने का सत्तू का शरबत बनाने के लिए हम किसी बड़े बर्तन में तीन बड़ा चम्मच हम चने का सत्तू ले लेंगे और इसमें धीरे धीरे करके हम एक गिलास पानी को डाल देंगे। इसे हमें अच्छी तरह से घोलना है। इसमें किसी तरह का कोई लम्स नहीं रहना चाहिए, तभी हमारा शरबत अच्छा बनेगा। इसलिए अच्छी तरह से इसको मिक्स करना है। फिर हम एक से दो चम्मच आम का पल्प ले लेंगे। ये जो कच्चा आम होता है, इसको आग पर आप पका लीजिए या फिर प्रेशर कुकर में उबाल लीजिए और इसका गूदा निकाल के मिक्सी में पीस लीजिए, ये आम का पल्प तैयार हो जाएगा। और यही आम का पल्प हम सत्तू में दो चम्मच के करीब डाल देंगे। ये आम का पल्प भी बहुत ठंडा होता है। फिर हम इसमें काला नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। फिर हम इस सत्तू में थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर डाल देंगे, थोड़ा सा धनिया पाउडर भुना हुआ इसमें डालेंगे। इसके बाद हम दो चम्मच बारीक कटा हुआ प्याज इसमें डाल देंगे। प्याज इसमें बहुत अच्छा लगता है खाने में, इसलिए ज़रूर डालें। तीन चार हरी मिर्च को बारीक काट कर इस सत्तू के शरबत में मिला देंगे। अंत में हम इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल के मिक्स कर लेंगे। अब हम इस सत्तू के शरबत को किसी गिलास में भर लेंगे और आप जितना इसको ठंडा पीना चाहते हैं उतना बर्फ़ का टुकड़ा आप इसमें डाल सकते हैं। अब इस चने के सत्तू के ऊपर से हम थोड़े से नमकीन सेव रख देंगे और थोड़ा सा आप चाहें तो इसके ऊपर मिक्सचर भी रख सकते हैं। थोड़े से मूंगफली के दाने, भुने हुए मूंगफली के दाने हम इसके ऊपर डाल देंगे। मूंगफली के दाने इसमें बहुत अच्छे लगते हैं खाने में, तो इसलिए उसको ज़रूर डालें। लास्ट में हम थोड़ा सा कटा हुआ प्याज ऊपर से रख देंगे और थोड़ा सा हम इसके ऊपर धनिया पत्ता लास्ट में रख देंगे। और ये तैयार है हमारा सत्तू का शरबत, जो गर्मी में हमारे शरीर में पानी की कमी नहीं होने देगा। और इसमें हमने उबला हुआ आम का गूदा डाला हुआ है, तो आम बहुत ठंडा होता है, इससे ये शरबत भी ठंडा है, हमें गर्मी में लुक से भी बचाएगा। तो गर्मी में इस सत्तू के शरबत को आप ज़रूर बना के पिए। अब हम दूसरा शरबत जो बनाएँगे वो है बेल का शरबत। इसको पत्थर बेल भी कहते हैं और मई जून के समय ये पकने लगता है ये बेल, और हमको शरबत बनाने के लिए पका हुआ ही बेल लेना है। इसका पहचान है पका हुआ कि इसका आगे का जो डंटी है वो टूट जाता है अपने आप।
और जिसका डंटी नहीं टूटता है वो समझिए कि अभी कच्चा है। तो आप इसको घर में भी तोड़ के मई जून के महीने में रख देंगे तो ये धीरे धीरे अपने आप पक जाता है। इसका यही पहचान है कि इसका देखिए आगे का अभी डंटी नहीं टूटा, यानी कच्चा है। जिसका आगे का डंटी टूट गया वही पका हुआ है। तो यही हम एक पका हुआ बेल ले लेते हैं और इसको तोड़ लेंगे और इसका गूदा निकाल लेंगे हम पहले। अब ये देखिए ये अंदर तक कितनी अच्छी तरह से पका हुआ है और ऐसा ही पका हुआ बेल का शरबत अच्छा बनता है, क्योंकि जब अच्छी तरह से पका हुआ बेल रहता है अंदर तक तो उसमें गूदा भी ज़्यादा निकलता है और उसका स्वाद भी ज़्यादा अच्छा मीठा लगता है, उसमें चीनी कम डालना पड़ता है। और ये देखिए हम सारा इसका गूदा निकालेंगे। ये कागजी बेल है। कागजी बेल का अर्थ होता है कि ये छिलका इसमें बहुत पतला होता है और गूदा इसमें ज़्यादा निकलता है। तो आप देख रहे होंगे ये बेल कितना कागजी है, इसके अंदर गूदा पूरा पूरा निकल गया, या पूरी अच्छी तरह से पका हुआ भी था और कागजी बेल था इसलिए गूदा ज़्यादा निकला है। अब इसमें हम एक गिलास पानी डाल देंगे और किसी मैसर से हम इसको हल्के हाथों से मैश कर लेंगे, क्योंकि इसमें जो रेशा होता है उसमें गुदा चिपका हुआ रहता है। तो रेशे से गुदा को अलग करने के लिए थोड़ा सा मैश करना इसको ज़रूरी है और बहुत हल्के हाथों से करना, ज़्यादा दबाव नहीं देना है, क्योंकि इसमें बेल का जो बीज रहता है तो वो थोड़ा सा तीखा स्वाद का रहता है बेल का बीज, इसीलिए हल्के हाथों से करना है ताकि बीज ना दबे ज़्यादा। इसको मिक्सी में कभी नहीं बनाना चाहिए बेल का शरबत, क्योंकि उसमें बीज भी पिस जाएगा तो पूरा बेल का शरबत तीखा हो जाएगा, इसलिए इसको हाथ से ही बनाना चाहिए बेल का शरबत को। अब इसमें हमें एक गिलास और पानी डालेंगे। हम पहले भी एक गिलास डाल चुके हैं। जब भी एक बेल का शरबत आप बना रहे हैं तो उसमें दो ही गिलास पानी का इस्तेमाल करें, तो उसमें आपको चीनी डालने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। एक बेल में दो गिलास यानी दो लोगों के लिए शरबत बनाएँगे तो आपको उसमें चीनी डालने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। अब हाथ को अच्छी तरह से साफ़ सुथरा कर लीजिए साबुन से धोकर, और उसके बाद इसको हल्के हाथों से भी थोड़ा सा मसल कर इसका जो भी रेशा है या बीज है उसको निकाल लीजिए दबा करके। अब इसमें जो भी रेशे और बच गए होंगे तो उसको हम एक छलनी ले लेंगे और उसी से इसको पूरा हम छान लेंगे अच्छी तरह से, ताकि इस पर कोई भी बीज या रेशा होगा तो वो अच्छी तरह से निकल जाएगा। चम्मच से इसको हम चला के इसको हम अच्छी तरह से निकाल देंगे जो भी रेशा होगा इसमें। इस बेल के शरबत को बहुत पतला नहीं बनाना चाहिए। और ये देखिए इतना सारा रेशा इसमें था, छानने से वो निकल गया। अब ये हमारा बेल का शरबत तैयार हो गया है। अब इसको हम झटपट एक गिलास में निकाल लेंगे। वैसे बेल अपने आप में ही बहुत ठंडा होता है, लेकिन आप ज़्यादा ठंडा इसको पीना चाहते हैं तो इसमें कुछ बर्फ़ के टुकड़े डाल सकते हैं। बेल का शरबत पेट के लिए बहुत अच्छा माना जाता है और गर्मी में चलने वाली लू से भी ये शरीर को बचाता है।
अब हम तीसरा शरबत जो बनाएँगे वो है नींबू पुदीना का शरबत। नींबू पुदीना का शरबत बनाने के लिए हम एक गिलास ले लेंगे और उसमें दो से तीन बर्फ़ के टुकड़े डाल देंगे। अब हम थोड़े से ताज़े पुदीने के पत्ते ले लेंगे और ये मेरे घर में ही थे तो मैंने ये से तोड़ लिया है थोड़े से ताज़े पुदीने के पत्ते और इसको अच्छी तरह से धो लेंगे और धोकर हम इसको हल्का सा क्रश कर लेंगे। अब इन पत्तों को हल्का सा क्रश करके डायरेक्ट हम गिलास में डाल देंगे। इससे हमारे शरबत में पुदीने का लाजवाब स्वाद आ जाएगा। अब इस शरबत में हम दो से तीन चम्मच अदरक का रस डाल देंगे। अदरक का रस इस शरबत में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है पीने में। अब हम एक नींबू ले लेंगे और उसका भी रस हम इस शरबत के गिलास में डायरेक्ट डाल देंगे नींबू का रस को। अब इस गिलास में हम एक गिलास पानी डाल देंगे और इस शरबत को हम चीनी से नहीं बनाएँगे, इसमें हम मधु का इस्तेमाल करेंगे। इसमें दो से तीन चम्मच हम अच्छी तरह से मधु डालेंगे ताकि हमारा जो शरबत है वो अच्छी तरह से मीठा हो जाए। आप चाहें तो इसको चीनी डाल के भी बना सकते हैं या मिश्री डाल के भी इसको बनाया जा सकता है, आपकी इच्छा पे है वो। पर मधु के साथ अदरक, नींबू और मिंट का जो स्वाद है वो ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है पीने में, इसलिए मैंने इसमें मधु का इस्तेमाल किया है। फिर हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और एक नींबू का इस तरह का टुकड़ा काट लेंगे और उसे सिर्फ सजावट के दृष्टिकोण से इसको लगा देंगे गिलास में और एक पुदीने का पत्ता इसमें रख देंगे ताकि पता चल सके कि पुदीना नींबू का शरबत है। ये तीनों ही शरबत पूर्ण रूप से प्राकृतिक चीज़ों से ही बनाया गया है और पीने में ये स्वादिष्ट तो होता ही है, बनाना भी आसान होता है। साथ ही गर्मी में चलने वाली लू और शरीर में होने वाली पानी की कमी से भी ये शरीर को बचाता है। तो गर्मियों में ज़रूर बनाइए ये तीनों देसी शरबत।